तो Kaise hain aap Sab? आप सभी का welcome है, स्वागत है आज की इस वीडियो के अंदर। बात करेंगे cryptomarket के बारे में। आज है मंडे, नया वीक स्टार्ट हो चुका है और ये जो वीक है ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा वीक हो सकता है और इसी वीक का वेट हो रहा था। ठीक है, क्या हाल चल रहे हैं मार्केट के और क्यों इतना इम्पोर्टेंट है ये वीक और क्यों साथ के साथ अगर आप देखो क्या अपडेट्स आ रही हैं वो भी कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे हो और मज़े में होंगे। और क्या हाल चल रहे हैं cryptomarket के, अगर आप देखो कोई ज़्यादा यहाँ पे मोमेंटम मार्केट में बनता हुआ हमको दिखा नहीं है। जो bitcoin सत्रह हज़ार वन हंड्रेड टू हंड्रेड के लेवल पे चल रहा था, वहाँ से bitcoin थोड़ा सा नीचे फिसला है, सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के लेवल पे फिर से आ चुका है। करंट मार्केट कैप चल रहा है eight hundred and forty one billion dollar का, वन पॉइंट एट परसेंट जो है मार्केट ग्लोबली डाउन हुआ है। और bitcoin यहाँ पे प्रेशर के अंदर, क्योंकि जब भी कोई ऐसी इंपॉर्टेंट डेट्स होती है ना जहाँ पे मार्केट को लगता है कि मार्केट Pump करेगी या मार्केट में कुछ हमको दिखेगा, उससे पहले ना बहुत खेल तैयार, उससे पहले खेल होना शुरू हो जाता है। अब थर्टीन फोर्टीन दिसंबर डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आप देखो उससे पहले मार्केट में खेल होना शुरू हो गया। मार्केट में जहां बहुत सारे लोग लॉन्ग की तरफ चल रहे थे वहां पे क्या हुआ, मार्केट थोड़ा सा नीचे आ गया। इस नीचे आने की वजह से ऑल्ट कॉइन्स में थ्री टू फोर फाइव परसेंट तक की जो है नमी हमको देखने को मिल रही है। तो इसीलिए कह रहा था मैं आपको कि आपको वेट करना है, एग्जैक्ट जो सीपीआई डेटा आएगा ना, सीपीआई डेटा बहुत सारे लोग कह रहे, पूछ रहे थे कि कब आएगा सीपीआई डेटा। सीपीआई डेटा आने वाला है थर्टीन दिसंबर को, फोर्टीन दिसंबर को आएगा फेड का इंटरेस्ट रेट जो भी हाइक होगा वो नंबर आएगा। तो कल की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है और जब जो भी सीपीआई डेटा आएगा, जो भी एग्जैक्ट टाइम के ऊपर सबसे पहले आपको Telegram Channel पे मिल जाएगा, क्योंकि अगर आपको एग्जैक्ट टाइम पे मिल गया तो आप अच्छी अर्निंग भी मार्केट से कर सकते हो। तो तेरह और चौदह सिर्फ और सिर्फ कमाई की डेट्स हैं, इस चीज़ को बिल्कुल मत भूलिएगा। स्मार्ट इन्वेस्टर इन डेट्स के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कमाएगा, तो आपको भी कमाना है और बिल्कुल स्मार्टली कमाइए मार्केट से, मौका मिस मत कीजिएगा। और अभी मार्केट प्रेशर में ज़रूर है, ट्वेल्व फोर्टी सिक्स डॉलर पे इथीरियम चल रहा है। अगर आप देखो XRP Ripple three percent down है। डोज कॉइन, जो बहुत सारे लोग पागल हो चुके थे डॉज कॉइन के लिए आ, कि ठीक है वो प्लस पॉइंट है, elon musk का Support है, वो मानते हैं हम, बहुत बड़ी बात है डॉज कॉइन के लिए, लेकिन डॉज कॉइन के जो प्राइस टूटे हैं वो नाइन परसेंट तक टूटे हैं। जी हाँ, एक अच्छी एंट्री में आ चुका है। तो जो जो लोग एंट्री लेने का मौका ढूंढ रहे थे, हमने आपको बताया हुआ है कि सिक्स सेवन रुपीज़ अगर आती है प्राइस तो डेफिनेटली आप एंट्री बना सकते हैं डॉज कॉइन के लिए। नाइन परसेंट प्राइस फिर से टूटे हैं तो डेफिनेटली एक अच्छा मौका है एंट्री लेने का। डीसीए कीजिए, एसआईपी कीजिए, वो बेटर है। कार्डानो भी थ्री परसेंट, पॉलीगॉन भी three percent, three to four percent सभी ऑल्ट कॉइन्स जो है डाउन गए हैं। अगर आप देखो Polkadot, Litecoin, Tron, Shiba Inu भी फिफ्टीन पे चल रहा है और आ चुका है zero point five time zero eighty eight के लेवल के ऊपर। फोर परसेंट shiba inu के प्राइस भी ड्रॉप हुए हैं। सोलाना भी सिक्सटीन पे चल रही है। तो bitcoin में एक छोटा सा डंप क्या लेके आया है, बहुत सारी कॉइन्स के अंदर, ओल्ड कॉइन्स के अंदर फोर टू फाइव परसेंट की नमी। और ये सीपीआई डेटा आने से पहले का खेल है। कल जो सीपीआई डेटा आने वाला है उसके बाद मार्केट ऊपर भी जा सकती है, है ना। तो जुड़ जाइए हमारे Telegram Channel के साथ, कोई भी अपडेट और सीपीआई डेटा आपसे मिस नहीं होगा। नेक्स्ट अपडेट है shiba inu को लेके। अगर आप सबसे पहली अपडेट देखोगे, Shiba Inu add over 600 new holder daily in December after November slump. मतलब जो नवंबर में हमने एक क्राइस, मतलब क्रिप्टो स्पेस के अंदर इतना बड़ा कुछ होता देखा, F T X exchange collapse हो गई, दिवालिया हो गई, और उसके बाद थोड़े से सेंटीमेंट मार्केट के बिगड़ गए, है ना। तो सारी करेंसीज ड्रॉप हुई, मार्केट क्रैश हुआ। लेकिन अगर आप देखो shiba inu के जो अभी होल्डर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बारह लाख से ऊपर होल्डर चल रहे हैं। लेकिन हर दिन दिसंबर की अगर मैं बात कर लूँ, हर दिन क्या हो रहा है, shiba inu के होल्डर बढ़ रहे हैं सिक्स हंड्रेड के करीब, इतना नंबर निकल के आ रहा है। और ये सब हो रहा है नवंबर में मार्केट गिरने के बाद, मतलब अभी भी सेंटीमेंट ऐसे हो चुके हैं। तो इतना क्रैश होने के बाद नवंबर में तब भी shiba inu के 600 होल्डर जो हैं डेली बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट है एडीए कार्डानो को लेके। There are currently 1151 project building on Cardano. एक टाइम था 800-900 के करीब प्रोजेक्ट बिल्ड हो रहे थे। मतलब क्या हो रहा है कि प्रोजेक्ट्स का जो नंबर है कार्डानो के ऊपर बढ़ा है और अभी जो करंटली है वो नंबर 1200 के करीब पहुंचने वाला है, 1200 पे पहुंचने वाला है। और इतने प्रोजेक्ट जो हैं as of nine of December there were 1151 project powered by Cardano, है ना। बहुत बड़ा नंबर है कि कार्डानो के ऊपर जो है ग्यारह सौ इक्यावन प्रोजेक्ट्स जो है इस टाइम पे बिल्ड हो रहे हैं। लेकिन कार्डानो की परफॉर्मेंस में अभी कुछ भी हमको चेंज बड़ा देखने को नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बैंड प्रोटोकॉल के बारे में। बैंड के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं और बैंड ने टाइम टाइम पे बैंड बजाया भी है मार्केट के अंदर, पंप करके, कभी टेन परसेंट कभी ट्वेंटी।
कभी थर्टी। लेकिन Whales ने भी अब यहाँ पे जो है पकड़ लिया बैंड को, और band protocol now on top ten purchase token among 2000 biggest Ethereum whale in the last 24 hour. पिछले 24 घंटे के अंदर 2000 बड़ी Whales, इथेरियम Whales टूट पड़ी हैं बैंड प्रोटोकॉल के ऊपर। तो, तो थोड़ा सा फोकस बैंड प्रोटोकॉल पे भी करें, बैंड पे भी करें, है ना। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा ऐसा डेटा जो आपको बताएगा कि सबसे ज़्यादा DEX, decentralise exchanges, web traffic to DEXs for the last month, है ना। एक तरह से आपको पता चल तो बिल्कुल top web traffic to DEXs for the last month. अगर आप देखो uh, यहाँ पे जो ट्रैफिक है, टोटल विजिट है, मंथ चेंज है, अगर आप देखो यूनिस्वैप सबसे ऊपर नंबर है डेक्सिस की जहाँ तक हम बात करते हैं, और 4.1 मिलियन, 4.1 मिलियन विजिट अगर आप देखो बहुत न-, बड़ा नंबर है। अ, इसके बाद पैनकेक स्वैप 5.3 मिलियन, इसके बाद अ, अगर आप देखोगे सुशी स्वैप, है ना, सुशी स्वैप का भी 1.1 मिलियन के समथिंग है। रेडियम ट्रेडर जो, अगर आप देखो यहाँ पे जितनी भी मैं आपको डेक्सिस के बारे में बता रहा हूँ, आप उन पे भी फोकस ज़रूर करें, क्योंकि डेक्स कहीं ना कहीं डेक्स के जो टोकन्स हैं वो भी आपको अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकते हैं। मंथ परफॉर्मेंस की बात कर लें तो प्लस यहाँ पे जो है चेंज देखने को मिला 6% यूनिस्वैप में, 35% का चेंज है यूनि सुशी स्वैप के अंदर, है ना, 10% बैलेंसर, बाकी सब नेगेटिव में है थोड़ा। और टॉप कंट्रीज़ अगर हम देखें जो विजिट कर रही हैं डेक्सिस के ऊपर, यूएसए और यूके, यूनिस्वैप का पहला नंबर है तो यूएसए यूके के यूज़र ज़्यादा हैं, दूसरे में यूएसए जापान के यूज़र ज़्यादा हैं और पैनकेक स्वैप, उसके बाद सुशी स्वैप में यूएसए और वियतनाम के, और यहाँ पे इंडिया का भी नाम है। इंडिया का अगर हम देखें यहाँ पे इंडियंस कौन सी डेक्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो अगर आप देखोगे ओ एक्स प्रोटोकॉल, जी हाँ, तो ओ एक्स को सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं इंडियंस, जी हाँ। तो ये कुछ डेटा है और डेक्स भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं, तो डेक्स के टोकन्स पे भी आप पूरा फोकस करें, ठीक है। लॉन्ग टर्म में डेक्स के जो टोकन्स हैं वो भी अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकते हैं। आपको पता है अभी रिसेंटली चेन लिंक की स्टेकिंग स्टार्ट हुई, उसके साथ साथ Ape Coin की स्टेकिंग भी। और अगर आप देखो share the top ten staker of the Ape coin staking, the top three staker of Ape are Ape coin foundation. Top ten stakers की जहां तक बात है उसमें से टॉप थ्री जो है, नंबर वन थ्री जो है, फर्स्ट से लेके थ्री तक, वो तो Ape Coin फाउंडेशन के हैं। और Ape coin foundation staked a total of twelve point two million Ape coin, जिनकी वैल्यू 51 मिलियन डॉलर्स की है।
इस ऐप कॉइन फाउंडेशन ने यहाँ पे 12 मिलियन ऐप कॉइन को स्टेक कर रखा है। अगर आप ये डेटा देखो टॉप 10 का, ये टॉप 10 वॉलेट है जिन्होंने सबसे ज़्यादा स्टेकिंग की हुई है और इसके अंदर सबसे ज़्यादा ऐप कॉइन फाउंडेशन वॉलेट है। अगर आप देखो ये टोटल जो टोकन्स हैं इनके वो 12 मिलियन टोकन, 12 मिलियन टोकन जो है ऐप कॉइन फाउंडेशन ने यहाँ पे स्टॉक किए हुए हैं, 19 मिलियन डॉलर के, 19 मिलियन डॉलर के, 13 मिलियन डॉलर के। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखो 1 मिलियन टोकन्स हैं 6.1 मिलियन डॉलर के, 1.2 मिलियन है, 1.1 मिलियन है, है ना। यहाँ पे कुछ और भी नाम हमको देखने को मिल रहे हैं। मैची बिग ब्रदर 9 लाख ऐप कॉइन इन्होंने स्टेक किए हुए हैं। सेफ मल्टीसिग वॉलेट 8,17,000 ऐप कॉइन इन्होंने स्टेक किए हुए हैं। तो बड़ी क्वांटिटी में ऐप कॉइन की स्टेकिंग लग लग चुकी है और ये सिर्फ टॉप 10 वॉलेट्स हैं। और ये जो फोर्थ वॉलेट है, जो फोर्थ नंबर है, फोर्थ स्टेकर है ऐप कॉइन का, ही रिसीव्ड 1.4 मिलियन ऐप कॉइन, है ना। 1.4 मिलियन ऐप कॉइन जिनकी वैल्यू 6.1 मिलियन डॉलर की है from Binance 5 days ago when the price is 4.16 dollar and stake 1.4 million app one day ago। तो यहाँ पे जो है इसको Binance से अगर आप देखो रिसीव हुए कितने टोकन्स, 1.4 मिलियन। और इस फोर्थ नंबर के वॉलेट ने सारे के सारे ऐप कॉइन जो है यहाँ पे स्टेकिंग पे लगा दिए। ये कुछ ट्रांजैक्शन की डिटेल्स हैं, आप देख सकते हो। तो बड़े लेवल पे जो है ऐप कॉइन की स्टेकिंग भी हो रखी है। ये है फिफ्थ नंबर का स्टेकर ऑफ ऐप कॉइन और इसको भी यहाँ पे Binance की तरफ से, मतलब Binance से रिसीव हुए कितने, 1.2 मिलियन ऐप कॉइन जिनकी वैल्यू 5 मिलियन डॉलर की है। और इसने भी जब इसका प्राइस चल रहा था ऐप कॉइन का 3.94 डॉलर के अराउंड, और सारे के सारे यहाँ पे अगर आप देखोगे 1.2 मिलियन ऐप कॉइन इसने जो है स्टेकिंग पे लगा दिए। तो सब जितने ट्रांजैक्शन हुए सब ऐप कॉइन चले गए स्टेकिंग के ऊपर। लास्ट में आपको फिर से एक रिमाइंडर दे देते हैं कि 13 दिसंबर को आएगा सीपीआई डेटा। बहुत सारे लोगों को नहीं पता, 13 दिसंबर को सीपीआई डेटा और 14 को एफओएमसी की मीटिंग, जिसके अंदर इंटरेस्ट रेट जो है उसका डेटा आएगा। और ये जो वीक होने वाला है ये कहीं ना कहीं Pump वाला वीक हो सकता है मार्केट के लिए। और जैसे ही ये जो डेटा आएगा टेलीग्राम पे सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, Twitter, टेलीग्राम आप सब जगह ज्वाइन कर सकते हैं, सब जगह आपको अपडेट मिलते रहेंगे। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सभी लिंक्स मिल जाएंगे, आप फॉलो कर सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।